मैं अभी फार्मिसगंज में हूँ। हम लोग अभी जा रहे हैं, एक हमारे भाई साहब हैं, बहुत करीबी हैं, और वो dragon fruit की फ़ार्मिंग कर रहे हैं। Dragon fruit बहुत क्रेज़ में है इसका और काफ़ी कॉस्टली है, और देखा जाए तो मतलब हर लोगों के लिए फ़ायदा है, बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, सब लोग इसको खा सकते हैं। अभी मैं फार्मिसगंज में हूँ, थोड़ा देर में पहुँचूँगा, मैं आपको दिखाऊँगा कि कैसे कैसे मतलब जो है इसकी फ़ार्मिंग की जाती है, कितना दिनों में होता है, कित, कितने कॉस्ट आते हैं, पर एकड़ कितने कॉस्ट आते हैं, ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि हम लोग आज जा रहे हैं पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में, और ये माधव नगर डिस्ट्रिक्ट मतलब डिस्ट्रिक्ट के माधव नगर विलेज में आया हुआ हूँ मैं, और यहाँ पे जो है dragon fruit की फ़ार्मिंग की जा रही है। देख रहे होंगे हमारे सामने ये dragon fruit के पेड़ लगे हुए हैं। ये लगभग करीब जो है चार बीघे में है। इन्होंने चार बीघा से छः बीघा में कर रखा है। और ये रहा हमारा dragon fruit, ये हमारा dragon fruit हो गया। ठीक है, ये जो है रेड वैरायटी है, ये आप देख रहे होंगे। मैं आपको सारी चीज़ बताऊंगा कि किस तरीके से इसकी फार्मिंग की जाती है, क्या-क्या प्रॉब्लम आती है। पूरा पौधा अगर आप देखेंगे ऊपर से लेकर के नीचे तक, ये देख सकते हैं, दिख रहा होगा आपको। ये जो है ना करीब करीब दो साल पहले ये पौधा लगाया गया था, ठीक है। इसकी हार्वेस्टिंग हो चुकी है, थोड़ा बहुत हार्वेस्टिंग हो चुकी है, और फिर भी इसमें देख रहे होंगे कि कुछ-कुछ जो है यहाँ पे फ्रूट्स आए हुए हैं।
हालांकि ये फ्रूट आपको अभी ग्रीन दिख रहा होगा, और लेकिन कुछ दिनों के बाद जो है, जैसे हफ्ता भर के बाद जो है ये ऑटोमेटिकली रेड हो जाएगा, फिर उसके बाद जो है इसकी हार्वेस्टिंग की जाती है। तो गाइज़ ये आप देख रहे होंगे एक पिलर और टायर दिख रहा होगा आपको, ठीक है ना। हालांकि टायर की जगह पे सीमेंटेड रिंग भी यूज़ होता है कहीं कहीं जगह पे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि कॉस्ट थोड़ा सा डिक्रीज़ करने के लिए टायर यूज़ कर लेते हैं लोग, ठीक है। छड़ का जो देख रहे होंगे आप रॉड, जो किस तरीके से पिलर में चारों त-, मतलब दोनों तरफ से डाला गया है ताकि जो है टायर या रिंग सपोर्ट में रहे। हालांकि इसका अगर पौधे की बात करें तो टोटल, अ, चार पौधे लगते हैं, ठीक है। और इसको बढ़ने में टोटली देखा जाए तो एक साल लग जाता है। आफ्टर वन ईयर्स आपका फ्रूट्स आने लगता है। हालांकि मैं आपको सिक्स एकड़ की बात कर रहा था कि सिक्स एकड़ में भी इन्होंने लगा रखा है, छः एकड़ में। और यहाँ देख रहे होंगे आप कि कितना शानदार, मतलब जो है कोई प्रॉब्लम नहीं, कुछ नहीं, फुल्ली ग्रो हो रहा है।
काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है नो डाउट। और ये जो है हमारा dragon fruit का फ्लावर है। जी हाँ, बिल्कुल आप सही देख रहे हो, ये एक फ्लावर है। और यही फ्लावर जो है ए, कुछ हफ्तों में जो है वो dragon fruit के शक्ल में आ जाता है। जैसे कि ये आप देख रहे होंगे, ये एक फ्रूट में कन्वर्ट हो चुका है। और इसकी फोर्टी फाइव डेज़ लगता है इसको fruit flower to fruit, flower to fruit होने में सिर्फ फोर्टी फाइव डेज़ होने लगता है टिल हार्वेस्टिंग। फोर्टी फाइव डेज़ के बाद जो है आप इसको हार्वेस्ट कर सकते हो। और मार्च से लेकर के मार्च से लेकर के और नवंबर तक जो है इसकी हार्वेस्टिंग होती है। और फैब में फिर इसकी जो है आप पौधे लगा सकते हो। पौधे लगाने का तरीका क्या है कि आपकी ज़मीन जो है थोड़ी हल्की होनी चाहिए, ठीक है। सिक्सटी से सिक्सटी परसेंट मिट्टी, फोर्टी परसेंट आपको करीब करीब बालू होना चाहिए ताकि जो है मिट्टी हल्की हो सके। वैसे एक ए, किसी भी मतलब ज़मीन पे ये लग जाता है। बहुत मतलब ये मरता वरता नहीं है, बहुत कम मरता है, ना के बराबर मरता है। हालांकि फंगल इन्फेक्शन होता है, लेकिन फंगल इन्फेक्शन का भी बहुत सारा मार्केट में दवा है, आप उसको यूज़ करके जो है चीज़ें सही कर सकते हो गाइज़। जैसा कि मैंने आपको पहले बोला था कि यानी कि मैं आपको कुछ न्यू ट्रिक्स बताने वाला हूँ कि किस तरीके से जो है dragon fruit के पौधे आप ज़्यादा लगा सकते हैं, ठीक है ना। और वो तरीका जो है वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे एक पोल लगा हुआ है और दूसरा पोल इधर लगा हुआ है, जो कि दोनों का डिस्टेंस जो है टेन फीट है, ठीक है। अब इस दोनों के डिस्टेंस के बीच में जो है हम चार पौधा मीन्स एट पौधा और लगाएंगे। कैसे? तो एक ये देख रहे होंगे आप पोल, और इसके जस्ट जो है आफ्टर अढ़ाई फीट के बाद जो है फिर हम एक पौधा लगा देंगे, फिर अढ़ाई फीट के बाद जो है एक पौधा लगा देंगे, या आ, हाँ अढ़ाई फीट और उसके बाद अढ़ाई फीट। उसको क्या करूँगा कि बांस यूज़ करके, जैसे इसमें आप देख रहे होंगे कि इसमें क्या है कि एक सिंगल टायर टायर पे लगा हुआ है पौधा, लेकिन यहाँ आप देख रहे होंगे पाइप यूज़ किया गया है। पाइप किस लिए यूज़ किया गया है? और इस पाइप ऐसे ही नहीं यूज़ किया गया, इस पाइप में लगभग करीब 16 एम एम का रॉड डाला गया है। और रॉड डालने के बाद जो है आ, मतलब समझ लीजिए कि एक पॉइंट से अदर पॉइंट तक डाला हुआ है पाइप, देख रहे होंगे आप।
हालांकि गाइस हम लोग यहाँ पे रिंग यूज़ कर सकते थे, चाहे वो सीमेंटेड रिंग हो या टायर हो, लेकिन हम लोगों ने यहाँ पे इसलिए यूज़ नहीं किया कि हमारे पौधे ज़्यादा लगें, और पौधा ज़्यादा लगेंगे तो हार्वेस्टिंग भी हमारी
सॉरी गाइज अच्छी होगी। तो सिर्फ एक रीज़न यही है। बाकी आप सेंटर में देख रहे होंगे जो कि बनाना एक लाइन से लगा हुआ है और कितनी खूबसूरती के साथ जो है ये पाइप पे लतर रहा है ये पौधा। तो आप ये देख रहे होंगे गाइज़ कि किस तरीके से जो है dragon fruit की खेती हो रही है और काफ़ी अच्छा है। इसके एडवांटेजेस भी बहुत हैं, ठीक है। आपको हाँ फर्स्ट ईयर में आपको थोड़ा सा मतलब प्रॉब्लम आएगा, प्रॉब्लम वो ये आएगा कि आपके फ्रूट्स उतने नहीं आएंगे, लेकिन हाँ आफ्टर वन ईयर आपकी हार्वेस्टिंग धीरे धीरे बढ़ने लगेगी और आफ्टर थ्री इयर्स मतलब तीन साल में आपके जो है जो भी पैसे आपने लगा रखा होगा, चाहे वो पाँच से सात लाख पर एकड़ के हिसाब से, ठीक है ना, आपके वो पैसे रिटर्न हो जाएंगे, इट्स अ श्योरिटी, ठीक है ना। ये काफ़ी अच्छा बिजनेस है और काफ़ी इसका क्रेज़ है गाइज़। दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इसका मार्केट बना हुआ है, आपको डिफरेंट डिफरेंट जगह जा कर के जो है परेशान नहीं होना पड़ेगा, जो कि ये बहुत बड़ा पॉइंट है, ठीक है ना, इस बिज़नेस के लिए, ठीक है ना। कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग कोई चीज़ बिज़नेस कर लेते हैं और उसके मार्केट के टाइम में जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, लेकिन इसमें क्या है कि आपको उतनी परेशानी नहीं होगी, उतनी दिक्कत नहीं होगी। आपके जो भी एट मतलब इन्वायरमेंट के लोग हैं वो आपसे जो है परचेज़ ऑटोमेटिकली करने लगेंगे। रीज़न ये है कि इसको बहुत ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं और बच्चे बूढ़े, जैसा मैंने आपको कहा था, सब पसंद कर रहे हैं, सब खा रहे हैं। लेकिन मैं एक बार फिर से ज़रूर बोलूँगा कि आप रेड स्किन और रेड गुदा जिसके अंदर हो, अंदर का वही ब्रीड आप चूज़ करें।
ओके गाइज़, तो हम लोग अब इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और किसी भी तरीके की इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप फील फ्री टू आस्क, आप फ़ोन नंबर पे कॉल लगा सकते हैं डायरेक्टली और किसी वक्त भी पूछ सकते हैं दिन में। जी हाँ बिल्कुल। तो thank you guys, bye bye.